हेलो गाईज, वेलकुम बैक टू डिनमी स्टार्ट स्वागत है आप सभी का एक और ने फ्रेश वीडियो में तो आप लोगों के रेगुलर कमेंट देखते हुए मैंने सोचा क्यों न एक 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 उपर में वीडियो बनाया जाए है जो आप लोगों को बतानी है और वो आप लोग मिस ना करें तो गाईज, कृपया वीडियो में अंतक बने रहेगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो एक एक का रिटर्ण डेट बताने से पहले गाईज हम चलते हैं दूसरे सर्वर पर और बताते हैं आपको कि मोको स्टोर में नेक्स्ट क्या आ सकता है तो यहाँ पर जैसा देख बारे होंगे स्क्रीन के उपर में कुछ इस सरीके का इमोट है जो मेरे को देखने को मिला है गाईज, काफी जबरदसा है जिसका नाम होने वाला है एंगरी वाक, तो गाईज भी बहुत ही गुसे में चल रहा है तो यह इमोट भी काफी लाजवा तो जिसपे टैटू बना हुआ है तो यह सारे जो चीज़े हैं हमारे मोखो इस्टोर के अंदर देखने को मिलने वाली है और बोनस प्राइस की बात करें तो यह भी काफी जबरदस होने वाली है, आप लोग देख सकते हो, यहाँ पर फॉलकों की स्किन भी देखने को मिल र तो यहाँ पर देख सकते हो token tower में हमको यह सारी जो चारो varieties है brushed skin की M1887 की वो देखने को मिल रही है और जो सबसे पहला जो नीचे से start कर reload speed double देखने को मिलेगी और armor protection single plus देखने को मिलेगा और guys आप लोग देख सकते हो काफी अच्छी ability भी है इसकी और बहुत ही कम token में निकल भी जाएगा और second की बात करें यहाँ पर तो damage single plus और range double plus देखने को मिलेगा accuracy minus है यहाँ और guys बात करें इसकी तो यह भी काफी जब 10 सा देखने को मिलने वाला है और enhancement है काफी must है अब बात करते हैं तीसरी gun की जिसका होने वाले rate of fire single और accuracy double plus और यहाँ पर movement speed single minus देखने को मिलेगी यह gun भी काफी लाज जवाब सी है guys आप लोगों को पता होगा और final हम बात करते हैं हमारे fourth और last और final gun के बारे में जहाँ पर damage single plus और rate of fire double plus देखने को मिल रहा है movement speed single minus है तो guys बहुत ही जबरदस स्किन्स हैं यह सारी की सारी और अगर यह event आता है तो आप मुझसे कौन को निकालने वाले है मुझे comment जरूर कर देना ठीक है काफी जबरदस सी बात होने वाले क्योंकि बहुत सारे भाई लोगे पास में लॉल इमोट नहीं है और जो बंदे अभी अभी जिछने गेम स्टार्ट किया है गाईज उनके पास तो गाईज हर्गिस नहीं होगा क्योंकि स्टोर में से बहुत पहली लॉल इमोट को निकाल दिया गया ठीक है तो गाईज यहां वो चांस आने वाला है और हो सकता है कि इंडिया में यह जो इमोट रॉयल है वो भी देखने को मिल जाए तो इसके अंदर में लॉल इमोट के साथ साथ में बहुत सारे इमोट भी देखने को मिलेंगे तो गाईज जिसके पास भी लॉल तो गाइस यह वाला अपडेट आप लोगों कैसा लगा मुझे कमेट करके जरूर बता लेते हैं अब यह बात कर लेते हैं आपको कुन से इवेंट में देखने को मिलेगी आप सब लोगों को पता होगी जो भी इवो गंस आती है या फिर रिटन में आती है वो सारी के सारी फे अच्छा हुआ तो ग्यारासो के अंदर भी निकल सकता है और अगर मेरी तरह लग हुआ तो डेफिनेटली हंडेट एन वन परसेंट ग्यारासो डाइमंड ही लगेंगे ठीक है तो यहां पर गाइस आप लोगों क्लियर होगा कि कितने डाइमंड में निकलेगा और किस तरे क इवेंट में मिलने वाली है यह गन इसकीन और अब बात करने वाले इसके कंफर्म डेट के बारे में तो कंफर्म डेट बताने से पहले गाइस अगर यहां तक आईगे हो तो सब्सक्राइब जरू से कर देना और बेल नोटिपिकेशन और पर सेट कर देना ठीक है और अगर इसका रीटरं डेट के बारे में बात करें तो बहुत सारे बंधे बहुत बहुत बन्दे मोले कि मार्च मत में देखने को मिलेगा गाइस बड़ यहांपे बहुत सारे वह गंस मेट कर रही है मार्च मन ने के लिए तो पहले वह वहांच होगी इसके बाद ही यह дрек को एके तो मेरा मानना ही है कि इसकी मार्च मंत में तो बिलकुल भी आप लोगों देखने को नहीं मिलने वाली है अगर इसका एक्जेट डेट और मंत की बात करें तो वो होने वाला है अप्रिल का मंत जिहां के जिए पर 14 तारिक से लेकर के 20 तारिक के बीच में ड्रैको एक रिटन मे कर दिना ताके इसी तरह के और भी अपडेट्स आप लोगों तक सबसे पहले पहुंचते रहें तो दीजिए मुझे इजाज़त मिलता है नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जै भारत